Hey guys, welcome to our YouTube channel Ayurvedic health and beauty. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी मैजिकल रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि लंबे समय तक आपके बालों को लंबा, घना, काला और चमकदार बनाए रखने में मदद करेगा। और ये बहुत ही पुरानी रेमेडी है, ना ही ये हेयर मास्क है, ना कोई ऑयल है, ना ही ये किसी भी तरह का कोई टोनर है। एक ही इस्तेमाल में आपके बालों की ग्रोथ इतनी तेज़ी से बूस्ट कर देगा ये नुस्खा कि आप देखकर हैरान रह जाओगे। ये हेयर ग्रोथ को बहुत तेज़ी से बूस्ट करता है, बालों को लंबे समय तक काला, लंबा, घना और चमकदार बनाए रखने में मदद करता है। बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है, एक भी पैसा नहीं खर्च करना है। और हमारी दादी नानी भी इस नुस्खे का इतना ही ज़्यादा इस्तेमाल करती थी जिससे उनके बाल लंबे समय तक लंबे, घने और मजबूत बने रहते थे, स्वस्थ बने रहते थे। और दो ही चीज़ों का हमें यहाँ पर यूज़ करना है गाइस, जिससे ये हमारा नुस्खा बनकर तैयार होता है, जो कि हमारे बालों की थिकनेस को भी इम्प्रूव करने में मदद करता है। और अगर आपके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं तो ये उस प्रोसेस को भी कंट्रोल करने में हेल्प करेगा, यानी कि जो बाकी के आपके बाल हैं वो सफ़ेद नहीं होने पाएंगे इस रेमेडी के इस्तेमाल से। और एक महीने में आपको बहुत अच्छी हेयर ग्रोथ देखने को मिलेगी। सो गाइस, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो ज़रा भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, इससे हमें बहुत सारी इंस्पिरेशन मिलती है जिससे हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेकर आते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी ऐसी यूजफुल वीडियोज़, यूजफुल रेमेडीज़ हमेशा देखने को मिलती रहें। सो चलिए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। सो इस रेमेडी को बनाने के लिए गाइस सबसे पहले हमने यहाँ पर ऐसा ऑयल लिया है जो कि बीटा कैरोटीन से रिच है। बीटा कैरोटीन जो होता है हमारे बालों को लंबे समय तक काला और चमकदार बनाए रखने में मदद करता है। हमारे बालों पर एक ऐसी लेयर बनाता है जिससे हमारे बाल यूवी रेज से प्रोटेक्ट रहते हैं। इसके अलावा ये हमारे बालों को हार्मफुल केमिकल से भी बचाने में मदद करता है। ये जो ऑयल है हमारे बालों के थिकनेस को इम्प्रूव करता है। हेयर बालों के लिए इसमें बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व हैं जैसे विटामिन ई, बी और सी जैसे पोषक तत्व हैं। साथ ही इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज हैं जो कि हमारे बालों में, हमारे स्कैल्प में किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन नहीं होने देती हैं। साथ ही इसमें मैग्नीशियम और आयरन की प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। तो इस ऑयल को हम यहाँ पर दो चम्मच ले लेंगे। सो गाइज, ये ऑयल है Sarso ke tel, यानी शुद्ध Sarso ke tel आपको लेना है। बहुत सारे लोगों को Sarso ke tel बहुत ज़्यादा सूट करता है, इससे उनके बाल बहुत तेज़ी से मोटे, घने और लंबे होते हैं, बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच Sarso ke tel ले रही हूँ। तो आप अपने बालों की ग्रोथ के अकॉर्डिंग, थिकनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर Sarso ke tel ले सकते हो। और इस ऑयल को आप अपने स्कैल्प पर भी लगा सकते हो, अपने बालों के लेंथ पर भी अप्लाई कर सकते हो। इसलिए आप जितना चाहें अपनी आवश्यकता अनुसार इस तेल को ले सकते हो। दो चम्मच Sarso ke tel मैंने ले लिया है। और गाइस इस नुस्खे को मेल फीमेल सभी यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ गाइस हम यहाँ पर डालेंगे जो कि हमारी दादी नानी अक्सर हमें बताया करती थी, वो है पानी। लोग कहते थे कि यहाँ पर बासी पानी डालने से, Sarso ke tel में बासी पानी मिलाकर लगाने से बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। आप चाहे बासी पानी ले सकते हो या फिर आप फिल्टर वाटर ले सकते हो अगर आपके पास फिल्टर वाटर है।
तो और भी ज़्यादा अच्छा है। बट आपके पास फ़िल्टर वाटर नहीं है तो आप नॉर्मल वाटर भी ले सकते हो जो पानी पीने के लिए आप यूज़ करते हो। लेकिन अगर आपके यहाँ का पानी अच्छा नहीं है तो आपको फ़िल्टर वाटर ही लेना है। आप चाहें तो पाउच वाला पानी ले सकते हो और उसको भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर डेढ़ से दो चम्मच पानी, यानी कि जितना ऑयल लिया है सेम उतना ही पानी आपको इसमें ऐड कर देना है। थोड़ा सा कम ज़्यादा क्वांटिटी हो जाती है पानी की तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बस इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है, तब तक फेंटते जाना है जब तक इसकी जेल जैसी कंसिस्टेंसी ना हो जाए, मतलब ये सीरम जैसी कंसिस्टेंसी इसकी हो जाती है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल जैसे अंडे की येलो जर्दी होती है वैसा ही पीला पीला लिक्विड जो है इसका बनकर तैयार हो गया। इस तरह से ये बहुत ही बेहतरीन सा हमारा हेयर ग्रोथ सीरम बनकर रेडी हो गया है। और इस सीरम को गाइस आप स्कैल्प से लेकर पूरे हेयर लेंथ तक अच्छे से अप्लाई कर सकते हो। ये आपके बालों के दो मुँहे होने की जो प्रॉब्लम होती है उससे भी दूर करता है, क्योंकि ये आपके बालों को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। पानी के साथ ये मिक्स होकर आपके स्कैल्प में अच्छे से पेनिट्रेट होता है, जिससे आपके बालों को पूरा रूट से लेकर टिप तक पोषण देता है, जिससे आपके डैमेज बाल रिपेयर हो जाते हैं। और गाइज यहाँ पर आपको सरसों का ही तेल लेना है, क्योंकि ये सरसों के तेल के ही साथ मैंने ये रेमेडी को अच्छा वर्क करते हुए देखा है। आप अपनी तरफ से किसी भी ऑयल के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, कोई भी हार्म नहीं है, बट ये सरसों के तेल के साथ बेस्ट काम करता है। तो जिन्हें भी सरसों का तेल सूट करता है वह इस तरह से सरसों के तेल को एक महीने तक ज़रूर इस्तेमाल करें। लेकिन कैसे लगाना है, कितनी बार लगाना है, कितने दिन में रिजल्ट देता है, सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अभी मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो ज़रा भी अच्छी लग रही है तो वीडियो के नीचे एक थम्सअप का बटन है, प्लीज़ उसे प्रेस करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि इसमें आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होना, लेकिन हमें बहुत सारी खुशी मिलती है जिसे हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लेकर आते हैं। और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो गाइज ये हमारा बहुत ही बेहतरीन सा हेयर ग्रोथ सीरम बनकर रेडी हो गया है। ये हमारे डैमेज बालों को भी रिपेयर करने का काम करता है, हमारे स्कैल्प को मॉइस्चराइज करता है, हमारे बालों को मॉइस्चराइज करता है। कई बार हम ऑयल तो लगाते हैं लेकिन शैम्पू के बाद हमारे बाल फिर से ड्राई हो जाते हैं, क्योंकि हमारे बालों में मॉइस्चर लॉक नहीं होता है। तो सरसों के साथ ये सरसों के तेल के साथ जब हम पानी को इस तरह से मिक्स करके लगाते हैं तो ये तो ये जो रेमेडी है हमारे स्कैल्प में और हमारे बालों में मॉइस्चर को लॉक कर देती है, जिससे ये हमारे बालों को पूरा पोषण मिलता है और हमारे बालों के झड़ने टूटने की जो प्रॉब्लम होती है, ड्राइनेस की जो प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है। हमारे बाल सॉफ्ट सिल्की होते हैं और हमारे बालों के असमय सफ़ेद होने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है और हमारे बालों की बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है। तो ये हमारा रेमेडी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। चलिए जान लेते हैं गाइस इसको कब तक और कैसे लगाना है।
सो गाइस इसको फ्रेश बनाकर लगाना, इसे आप स्टोर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप इसको स्टोर करोगे तो पहले जैसा ऑयल और पानी दोनों अलग अलग हो जाएंगे।
है। सो गाइस इसको नीट क्लीन स्कैल्प पर आपको लगाना है, गंदे चिपचिपे स्कैल्प पर नहीं लगाना, अदरवाइज ये आपकी स्कैल्प में ऑब्जर्व नहीं होगी। तो इसको नीट क्लीन स्कैल्प पर लगाना है। मैं आपको एप्लीकेशन करके दिखा देती हूँ। इसे आप अपने स्कैल्प से लेकर पूरे हेयर लेंथ तक अप्लाई कर सकते हो। तो इस रेमेडी को इस तरह से मांग कर करके अपने स्कैल्प पर अच्छे से लगाइए, उसके बाद हेयर लेंथ पर भी अच्छे से लगा लीजिए। इसे लगाने के बाद कम से कम दो से तीन मिनट तक आप हल्के हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से दो मिनट तक स्कैल्प पर मसाज कर दीजिए, जिससे ये रेमेडी आपके बालों में, आपके स्कैल्प में अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए।
आपको इस ऑयल को बिल्कुल बालों की जड़ों से लेकर पूरे हेयर लेंथ तक अच्छे से अप्लाई करना है। उसके बाद हल्की मसाज ज़रूर करनी है। मसाज करके इसको आप चाहे ओवरनाइट छोड़ दीजिए या फिर आप दो तीन दिन लगातार इसको लगाकर छोड़ सकते हो। दो तीन दिन बाद भी आप शैम्पू कर सकते हो या रात भर लगाकर छोड़ दीजिए, नेक्स्ट डे शैम्पू कर लीजिए। या फिर गाइज़ आप इस ऑयल को दो घंटे के लिए लगाकर छोड़ दीजिए, एक या दो घंटे के लिए, उसके बाद भी आप शैम्पू कर सकते हो। लेकिन बेहतर वर्क करेगा अगर आप इसको रात भर लगाकर छोड़ देते हो, तब ये बहुत अच्छा काम करता है। दो तीन दिनों के लिए लगाकर छोड़ देते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई बदबू या चिपचिपाहट आपके स्कैल्प में बिल्कुल नहीं होती है। मैं, मैंने खुद इसको अप्लाई किया, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। लेकिन अगर आप इसको नीट क्लीन स्कैल्प पर लगाते हो तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होती। आप इसे दो तीन दिन लगातार लगाकर भी रख सकते हो। वीक में तीन बार या चार बार जितनी बार चाहें आप इसको लगा सकते हो। और शैम्पू के बाद आपके बालों के ड्राइनेस की जो प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाएगी। बाल बहुत सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ होंगे, शाइनी होंगे, लंबे समय तक आपके बाल काले और घने रहेंगे। इस रेमेडी का लगातार अगर आप एक महीने इस्तेमाल कर लेते हो तो आपके बालों की ग्रोथ काफ़ी हद तक देखने को आपको मिलती है। तो आप जब तक चाहें इस रेमेडी का चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये रेमेडी सूट करती है तो आप इसे हमेशा भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। वीक में दो बार, तीन बार, जितना बार चाहें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। मेल फीमेल सभी लगा सकते हैं। सो गाइज आई होप कि आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो वीडियो जरा भी अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक जरूर कर दें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें स्किन और हेयर केयर की वीडियो देखते रहने के लिए। सो गाइस अगर आप में से किसी ने इस रेमेडी का यूज़ किया तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.